पार 2 में हम देख चुके हैं बास्केट बॉल में सर्वे की टीम कर्टीस की टीम से हारने वाली थी आगे हम देखेंगे आई सजेस्टरा पार 3 से पहले पार 2 भी देख लीचे जिसका लिंक आपको उपर आई बिटन पे मिल जाएगा अगर आपको मेरी वीडियोज अच्छी लगते हैं तो लाइक और शेयर करना और हां कॉमेंट कर जरूर बताना और ऐसी ही नई नई लेटेस्ट वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना पार्थरी में हम देखते हैं चैरी मेकप करती हूँ कहती है हार नमस सर्वे इंटरवल में वो से अगर कहती है तुम कैसे खेल रहे हो सवे बास्केट बॉल टीम में खेला जाता है कॉर्टिस की जगा टीम पे ध्यान दो स्ट्रेस से नहीं दिल से खेलो समझे अभी टीम को बंद करो जंगली और फिर अपनी टीम से बात कर उसका थेंक्स करता है फिर सवे टीम के साथ कॉपरेट करके खेलता है मैच खतम होने वाला था और वो बॉल मारता है जो नेट में जाते ही गोल हो गया था और उसकी टीम जी जाती है चैरी बहुत खुश थी कॉटिस आकर कह क्योंकि तुम मेरी गॉल हो वो हैरान थी और खुश भी फिर वोसे मैच में हेल्प करने के लिए ठैंक्यू करता है और कहता है क्या तुम आज रात मेरे साथ डिनर पे चलोगी वो कहती है तुम मुझे इंवाइट कर रहे हो कहा किस टाइम वो कहता है मेरे घर पे आट बजे मैं खाना बनाऊंगा वो हा करती है और उस कहती है तुम हस क्यों रहो वो कहता है क्योंकि मैं खुश हूँ तो वो भी हस पड़ती है डिनर करते टाइम भी वो स्माइल कर रहा था तो वो कारण पूशती है वो कहता है मैं तुमसे पहले भी मिल चुका हूँ उस दिन मैं रॉंग बस पर करने के वज़े से रास्ता बटक गया था और बहुत परिशान था तब ही तुम स्माइल करती हुए आई और मुझे हैंकी दिया वो उसे पहुंचता है वो कहती है अच्छा है ना मैंने बनाया है इसे अभी बाई कर लो जब मेरी ब्रैंड फेमस हो जाएगी तो ये महंगा हो जाएगा वो लेने से मना करता है तो वो कहती है पर तुमने से अल्रेडी गंदा कर दिया तो उसे मजबूरान लेना पड़ता है वो कहती है तुमने यह अभी तक रख रखा है मुझे तो यादी नहीं रहा मैं तुमसे कब मिली थी वो कहता है क्योंकि तुम जंगली हो किसे पता था तुम मुझे ऐसे मिलोगी मैंने तुम्हें डूढने की कोशिश की पर तुम हमेशा क्लास किप करती थी और उसी की विज़े से तुम मुझे मिल भी गई और उसके क्लोज आकर कहता है I like you वो कहती है क्या कर रहे हो वो कहता है मैं तुम्हें लाइक करता हूँ समझ नहीं आया क्या क्या तुम मुझे लाइक करती हो मेरी गल्फिंड बनोगी येस और नो वो सोचने लगती है और जल्दी जल्दी में कहती है येस येस पर मैं अभी शूर नहीं हूँ तुम मुझे पूछ रहे हो या फोर्स कर रहे हो वो उसका हाथ अपने दिल पे रख कहता है क्या तुम मेरी फास्ट हटबिट को फिल कर पारी हो आप दूसरा हथ पकड़ो वो कहती है बस करो और खाने लगती है फिर वो बर्तन मांज रहा था तो वो कहती है मैं नहीं मांजूंगी मेरे नेल्स क्राब हो जाएंगे तुमने मुझे फ्लिक क्यों नहीं किया वो कहता है क्योंकि तुमने मेरा परस्पेक्टिव बदल दिया पहले में हमेशा खुद के बारे में सोचता था अपनी मर्जी करता था पर सबसे इंपॉर्टन्ट है दूसरों के लिए कुछ करना जो मेरे साथ हो जैसे तुम मैंने ऐसा कभी नहीं किया मैं तुम्हे कुछ बताना चाहता हूँ तब ही कोई गेट पर आ जाता है और चैरी पे गंतान देता है और वो थे बॉडी कार्ड हॉन्जल की क्यूइन के यानि सरवे की मॉम के वो बिना बताए पैलस से भागने के लिए मॉम से माफी माँगता है मॉम से उसे पता चलता है कि किंग यानि उसके डैड के डैथ हो चुकी है इनफेक्ट वो पहले से इसलिए भागा था क्यूंकि किंग चाहते थे वो प्रिंसिस से शादी करे पर वो बिना प्यार के शादी नहीं करना चाहता था प्रिंसिस उसके childhood friend थी इसलिए वो उसे इस way से like नहीं कर पाया इधर प्रिंसिस Cherry को उपर बैटने के लिए कहती है Cherry माफिय माँगती है तो वो कहती है It's okay क्या तुम प्रिंस की काफी clothes हो Cherry कहती है नहीं बस कुछ time से ही वो कहती है मैं उसे कई सालों से जानती हूँ पर वो मुझे वैसे नहीं देखता जसे तुमें देखता है क्या तुम उसे love करती हो Cherry कुछ नहीं कहती तो वो कहती है मैं प्रिंस को love करती हूँ Cherry कहती है मैं प्रिंस को love नहीं करती मैं बस सौवे को love करती हूँ इधर मॉम उसे कहती है तुम्हें आप पैलस में वापस आकर किंग बनना होगा वो थोड़ा टाइम मांगता है ताकि चैरी की हॉंजल डॉक्यूमेंटरी में हल्प कर सके तो मॉम चैरी को डॉक्यूमेंटरी के लिए बेस्ट विशिस देती है प्रिंस के जाने की बात सुन चैरी सैडो जाती है वो उसे गले लगाता है तो वो कहती है ऐसा मत करो प्रिंस वो कहता है मुझे ऐसे मत बुलाओ मैं अब भी तुम्हारा सर्वे हूं मैं तुम्हें पकड़ना चाहता हूं वो कहती है हाँ तुम पकड सकते हो सवे कहता है I love you cherry फिर वोसे box के अंदर रखा king का crown दिखाता है और कहता है मैं ये वहाँ से ले आया था क्यूंकि बहुत सारे लोग इसे पाने के लिए मारे गए थे वो कहती है तो तुम्हें अब वापस जाकर प्रिंसिस से शादी करनी होगी मैं समझ सकती हूँ जितना टाइम भी हम साथ में हैं खुशी से बिताएंगे रात में वो उसके कपड़े पहन कहती है तुम्हारे कपड़े मुझे अच्छे नहीं लग रहे है वो उसे अपनी गोद में गिरा लेता है और किस करने लगता है पर रुख जाता है वो कहती है शर्मा क्यू रहे हो हम कौन सा पहली बार कर रहे है वो कहता है रियल किस तो पह बच्छों की तरह बने? वो कहती है, क्या ग़हा? वो कहता है, हाँ अच्छी बच्छों की तरह गुद्गुदी और हाथ पकड़ के सोएं वो कहती है, तुम सौनी रहे क्या? वो सोता है तो वो कहती है, एतना गडीब नहीं, अपना हाथ टाओ, प्रिंस छुップ चपは सोजाओ, Queen कहती है Responsibility के होते हुए Prince और उस लड़की का Love Impossible है Notes बनाने के लिए वो साथ में थे तो Friend खुश हो रही थी क्योंकि वो इतने सरे Hot लड़कों के बीच में थी तब ही वहाँ Princess आती है Cherry कहती है ये Honzel की Princess है और सर्वे की फ्यानसे भी वो सब कहते है Princess, फ्यानसे, तो के सर्वे प्रिंस है वो उन सब को सच बता कर ये Secret रखने को गहते है सब उसे Prince की तरह trade करते है तो वो कहता है ऐसा मत करो, मैं अभी भी तुमारी तरह student हूँ और Notes बनाने लगते है सवे Cherry की तरह देख रहा था और Princess उन दोनों की तरफ फिर Cherry प्रिंसिस से पूछती है तुम सवे को क्यों लाइक करती हो वो कहती है, मैं उसे बच्वन से लाइक करती हूँ पर उसे मेरी केर नहीं मुझे उसका सब कुछ पसंद है लुक, परसनेल्टी, एकदम परफेक्ट तुम्हें वो क्यों पसंद है वो कहती है, मैं उसे इसलिए लाइक करती हूँ क्योंकि वो पागल है पर काइन भी, वो मुझे बहुत परिशान करता है पर मेरी केर भी करता है वो हमेशा मुझे जंगली कहता है पर मेरे साथ भी देता है पर तुम चिंता मत करो हम दोनों की बीच जो हुआ मैं उसे सपना समझ लूँगी प्रिंसिस कहती है शाय तुम उसे बहुत प्यार करती हो सवे कन्फ्यूस था कि वो ड्यूटी को चुने या लव को तो ब्राइन कहता है जो तुम्हारे लिए बैस्ट हो उसे चुनो जैसे लव नोट्स के लिए इंटरव्यू को जुरूरत थी तो सवे इंटरव्यू देता है वो चैरी को वहां से भीज देते है तो वो चली जाती है सवे रेक्स को वीडियो का लास्ट ट्लिप कट करके जैसेंड करने को कहता है चैरी नोट्स प्रोफेसर को सवेट कर देती है और पास्वारे की खुश्कबरी सवेट को सुनाती है फिर वो उसका सारा समान पैग देखती है वो कहता है अच्छा होगा हम सात में रहें तो चलो सात में भाग चलते हैं तुम चलोगी, वो कहती है, तुम पहले भी हाँ, पहले से भाग कर आए, और अब फिर, तुम हर चीज से नहीं भाग सकते, तुम ही अपनी डूटी से नहीं भागना चाहिए, और मुझे अपने करियर पर फोकस करना है, आज मैं तुम से लास पर मिलने आई हूँ, और जाने लगती है, वो कहता है, तुमने अपने डिसीजन ले लिया, आइस बंद करो, तुम मुझे एरपोर्ट जाते नहीं देख सकती हो न, क्या मैं तुम्हें लास पर किस कर सकता हूँ, और उसे किस करता है, दोनों रोते हुए गले लग जाते है, चैरी को सैट देख, उसकी फ्र ही ये हर्ट ब्रेकिंग की क्यों न हो, वो तुम्हें सच में बहुत प्यार करती है, क्योंकि वो चाती है, तुम अपने ड्यूटी में बेस्ट दो, चैरी ने एरपोर्ट जाने से मना कर दिया था, क्योंकि वो उसे जाते हुए नहीं देख सकती थी, सकाफी दिन बीच आते है, सर्वे की यादना है, इसलिए चैरी खुट को बीजी रखती है, तब ही कर्टी साकर उसे रोज देने लगता है, वो मना करती है, पर वो जबर्दस्ती देने लगा था, और कहता है, तुम बस ले लो, और अपने फ्रेंड को दे दो, और कहना वो बहुत क्यूट है, उसक कि मैं तुम्हारे ले कुछ नहीं कर पाया, I love you, मैं तुम्हें यह हमेशे बताना चाहता था, I love you Cherry, वो रोने लगी थी, तो वो से हैंकी देता है, चैरी सब एको गले लगा लेती है, और फिर कहती है, मुझे लगा तुम नहीं आओगे, वो कहता है, मैंने कहा था, मुझे ह क्वीण बनोगी, वो कहती है, प्रिंसिस, और तुमारी मॉम का क्या, वो कहता है, वो मेरे डिसीजिन को समझते है, और मौम को तुम पसंद आई, पर मैं तुम्हें फोरस नहीं करूँगा, वो कहती है, मैं घर जा के सोचू, वो कहता है, नहीं, Cherry, क्या तुम मेरी क्वीण वो कहती है अगर मैं हॉन्जल की क्वीन बनूं तो क्या फैशन डिजाइनर भी बन पाऊंगी सवे कहता है ये बात थी अफकॉस वो हां करती है तो वो कहता है तुम मेरे लिए सबसे प्रिशिस हो ठैंक यू माइक वीन और दोनों किस करते हैं और इसी हैपी एंडिंग के साथ ड्रामा का हैंडो चाता है